जी इसलाम लेकुम दोस्तों यह हमारे पस इन्वर्टर रहा है दोजाट दो माडल हो मैच का तो इसको हम चेक करेंगे इसमें प्राप्लम के रहे हुआ लाप्लम के लिए पार को तो में प्राप्लम का थक्ता थामाट इसलाम लेक। झांते हैं प्राप्लम के रहे हुआ है दिए अंहें, थाखिया है इसको हम चेक करेंगे इसमें प्राब्लम क्या है अगर आपने बैटी की तारें लगाई है उनको उतार लें तो आपने इसको मेटर लगाना थे इसको आप चेक करें इसके आफटी शॉट एंप इंसाइड के अपर इसी और आउपट पर आजाएं इसको देखें इसके भी यह दो आफटी शॉट पहला और पहला चोड़ के दूसरा और तीसरे चोड़ के चोड़ता है तो इसके अफटी खराब है यह वाले है यह हम नहीं लगाएंगे चार्जिंग को नजर माले है चार्जिंग इसकी चार्जिंग बिल्कुल ठीक है तो आप हम इसका इंवन्टर पपहर करेंगे इसके कफेसर निकाल लें सारे पर इसके हमने निकाल ली है तो इसके फटी प्टागे एख रचुक ख़िकार अब इनकों चेंज करेंगे यह सबसे पहले FED लगाएंगे उसके बाद या IC 232 होता है यहां पर लगी होती है 47 Ohm की रिस्टेंस लगी जाती है वो भी इसकी साथ चेंज होती है क्योंकि यह डेमज हो जाती है जब FED फट जाता है तो यह डेमज हो जाती है वो भी आपने चेंज करनी है तो आपको चेंज करके चेक करवाते है तो यह हमने सारी चीज़ें इसकी उता है उनको बड़ी अच्छी तरह हमने क्लियर भी कर दिया तो अब हम इसकी जो 0.47 है 47 Ohm की जो रिस्टेंस है कि सारी की सारी हम चेंज करेंगे उसके बाद इसकी हम आपको रिडिंग बताएंगे जो कि यह आनी चाहिए अगर यह नहीं आ रही है आपकी इसका मतलब आपकी इंसाइड फैंपी फी कोई प्राब्लम है उसको चेंग करेंगे अब आपकी व्यूद्रा इसको अची तरह नहीं करते हैं लिए अफीटी में लिए नहीं है यह डबल टाइवड होता है तो जो कि आपका यह लिंग लगा होगा तो उसका चार्जिंग एरिया बलास्ट हो जाएगा इसको आपने नहीं उतारने, इसको नहीं आपने छेड़ना, तो यह देखें हम आपको बताते हैं कि इसकी अभी हमने, पूटी से हम उतार ही नहीं है, तो इसको लगा के देखते हैं, कि यह क्या कर रहा है, आपको लगाया, ट्रीकर, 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 जो इसकी अंदर वाली जो पॉइंट संता लिए हुम है यह खराब है यह कोई दोसों के दोसों बता रही है को तीन सों बता रही है को इसका की इसकी रिडिंग आ रही है जिके तो में इनको चेंज करेंगे उसके बार आप दो यह हमने इसके एफटी पर दगा दी है तो इसकी आफ रिडिंग चेक करते हैं एक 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 एफटी पर रिडिंग चेक करना है अगर यह उपर नीचे है न इसको आपने चेक करना है कोई ना कोई रिस्टेंस इसकी डैमज है जो के आपको चेंज करनी पड़े गए अगर आप चेंज नहीं करेंगे तो वह वाला एफटी आपका प्लास्ट और चुकर तो इसको इदर से पल्स नहीं मिलेगी है अगर तो अगर हम इसका जो आई सी है वह लगाएंगे पैंटीस फटीस अगर आपके पास बेस है तो लगा लें बेस नहीं है वैसे निकाले बेस का फायरा यह उता है कि अगर बाद में आपके पास और कोई इन्वार्टर आता है तो आप बास हैंदी उसको होई है आपकी जो मेना तही है बचेगी और अब जाए है यह जो अब जाए है अब किसी भी कंपनी का जो अच्छा आपको लगे और लगा सकते हैं जैंटीस फटीस है इसी कि अब जाए है और यह मनें आपको बताया था इसके खराब है इसके लिए आपको यह पैसर निकालना पड़ेगा यह वाला उसके बादिया आपके वासानी निकल भेंगे और लगी जाए है कि अब दो लगे और लगे बंप लगे 197Fd कि थे मंगें सब्स कर ने तर रहतना में खराब है दीता है कि अब भेंगे खराबंया वह आपको पर आज कि है इस अपर इस अपर्फ में करते हैं इस अपर्फ में जो मैं डिक अपिटी यूस करती है मैं 1407 डबल पैटी वाले का, सिंगल मार्व को हम लगाते हैं 325 तो आप कोशिश कह रहे हैं डबल पैटी वाले के 1407 लगाएं कि इस पर लोड होता है अगर आप 325 लगाएंगे जल्दी इकराब हो जाएंगे कोशिश कह रहे हैं आप इसको 1407 लगाएं इसको 740 में रखते हैं आउट्पट पे जो इस्तमार है हमारा यह वाला इस जबाप है अगर दोस्तो आपको पहले भी हम लगाएं इसका चेंज क्या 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 किया है यह 3525 लगाएंगे इसका इसका इंवर्टर फरारा था 1407 इसके फ़ीटी और नीचे लगी थी 47 ओं ठीक है उसके बाद यह 740 लगे हुए थे जो कि इसके शाट हुए वह वह थे यहां ने दो चेंज की हैं उसके बाद आप जबाएंगे चेक करें जब भी कोई स्तरह का केस आए जब चीज़ें आप जरूर चेंज करें इसके एफ 144 अगर आपके खराब हैं तो आप चेक कर लें ठीक है तो फिर लगा तो अब हम इसको फालिए चेक करने लगा है हमारा यूपेस यह ओक हुआ है या नहीं हो कि अग्री पाल्ट के यह मैं तो यह वाल्टर चावीस वर्ल्ट का था तो यह वाल्टर ठीक हो चुक्त देखें जब तल्याम इसको आण का रहे देना और यह ट्रिप वह रहा था ठीक है अब यह बिल्कुल ठीक हो गया ठीक आड़ा मैं में गड़न का पाल्टर भाता में ओर टीक है नहीं के चुसले कम अधीक मैं आविबाद इसको प्रण सबचयार बहुएंय। करवाती है फंका लगा कि इसका में फैन भी लगा दिया कि इसके फिर लोड डाल पिर लेखें इसके फिर लोड भी चल गया इस यूट्यूब फर लोड के लिए कि अखी है पृप्पॉपक्ण रहे हैं पुछ प्राइब को जरी अरी पुछिए लोड और आपैंट असल्टर्च के लोड देखेंगे, घुछिए जाए ने आपैन आपिक्टर्च का अपैज्टर्च का इसके लोड़ए प्राइखचार अप्राइब वो ट्रिकल चार्जर की आप्टिन होगी इसमें जितनी आपकी बैटी डिस्चार्ज होगी उसी साफ से इसके हम तेरा जाएंगे तो यह फाइंली हमारा इंवल्टर बिल्को लोके हो चुका है तो इंशालला मिल्टे हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ मेरी अपकमिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को पुश कर लें ताके आप तक पहुंच सके मेरी आने वाली हर वीडियो अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्यार रखिएगा नेक्स्ट वीडियो में दोबारा अजरूंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिज दोस्तो